Welcome to my channel. आज मैं आपके साथ इस वीडियो में कंपोजिट स्प्रिंग पेंडुलम, जैसे आपने थंबनेल पे देख लिया होगा, ये सॉल्व करना सिखाऊंगी। जल्दी जल्दी हम सीखेंगे, ठीक है। इससे रिलेटेड क्वेश्चंस भी सॉल्व कर लेंगे। तो जो ये पहला वाला कॉम्बिनेशन है हमारा सीरीज़ है, जो हमारे ये दो कॉम्बिनेशन है हमारे पैरेलल कॉम्बिनेशन है, ठीक है। एक मिनट, ये क्या है हमारे पैरेलल कॉम्बिनेशन, ठीक है। इनसे हम रिलेटेड क्वेश्चन सॉल्व करना सीखेंगे। तो मैं आपको इसमें इफेक्टिव spring constant वो बताऊंगी जिससे क्या हो आपको बिना देखे, मतलब क्या है, आपको बिना इक्वेशंस बनाए जल्दी आप सॉल्व कर पाओ, आपको जल्दी फॉर्मूलाज पता होने चाहिए। तो ये जो हमारे पास कॉम्बिनेशन है वो क्या है हमारा बच्चों, सीरीज़ कॉम्बिनेशन है, ठीक है। ये हमारा सीरीज़ कॉम्बिनेशन है। तो अब हम इसको सॉल्व करने जा रहे हैं। तो क्या करना है आपको, ये आपके पास के वन गिवन है यहाँ, ठीक है, और यहाँ पर के टू गिवन है। तो one by K S equal to one by K one plus K two, ये एस रिप्रेजेंट करता है सीरीज़ कॉम्बिनेशन को, ठीक है। या फिर आप सिंपल याद रखो K S equal to K one K two, ये रेजिस्टेंस वाला नहीं है, बच्चे जनरली रेजिस्टेंस और इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। बस आपको ये याद रखना है। अगर आपसे इसी में पूछा जाए भाई इसका टाइम पीरियड भी बताओ, अब टाइम पीरियड आप कैसे निकालोगे? देखिए टाइम पीरियड पेंडुलम का आपको पता होना चाहिए क्या होता है, टू पाई एम बाई के। ये सीरीज़ कॉम्बिनेशन है, डाल दो इसमें सीरीज़ कॉम्बिनेशन का फॉर्मूला क्या हो जाएगा आपका, T equal to two pi M K one plus K two by K one K two. Okay, जो अभी हमें ऊपर ये वैल्यू आई थी यही मैंने इसको यहाँ पुट किया है, उससे ज़्यादा कुछ नहीं किया है। तो ये तो हम आ गया बच्चों हमारा सीरीज़ कॉम्बिनेशन का। इससे रिलेटेड हम क्वेश्चंस भी करेंगे, पर पहले हम पैरेलल कॉम्बिनेशन भी एक बार पढ़ लेते हैं, ठीक है। तो चलिए पैरेलल कॉम्बिनेशन, ये देखिए ये दो एग्जांपल्स हैं हमारे पास पैरेलल कॉम्बिनेशन के, अभी पढ़ते हैं इनको भी। तो चलिए ये है हमारे दो पैरेलल कॉम्बिनेशन, ठीक है। पैरेलल कॉम्बिनेशन जैसे हम रेजिस्टेंस का करते थे ना बच्चों पैरेलल में, सॉरी सीरीज़ में, वो हमारा इसमें spring constant में होता है, ठीक है। तो क्या लिखोगे, जो हमारे फर्स्ट वाला है इसके लिए आप क्या लिखोगे, K P equal to K one plus K two, ठीक है। और चाहे हमारा ये वाला कॉम्बिनेशन भी है, ठीक है, ये भी पैरेलल में, इसके लिए भी आप क्या लिखोगे, आप इसको टेढ़ा कर लो, ठीक है। जैसे आपके पास ये इस डायरेक्शन में है ना, आप इसको यूँ अपनी जो कॉपी है उसको इस साइड ऐसे करके मोड़ लो, ठीक है, एंड then इसको ऐसे मानो तो ये आपको पता चलेगा पैरेलल में है, ठीक है। तो इसके लिए भी क्या करोगे आप, K P equal to K one plus K two, बस आपको इन दोनों की वैल्यू दे रखी है, आप सीधा निकाल सकते हो ईजिली spring constant क्या है। चलिए इनके टाइम पीरियड पे क्वेश्चंस आते हैं, उस पर बात करते हैं। तो टाइम पीरियड दोनों के लिए क्या होगा, देखिए टाइम पीरियड का फॉर्मूला आपको होता है टू पाई एम बाई के, पर यहाँ के पी आ जाएगा क्योंकि हम पैरेलल की बात कर रहे हैं, और पी के पी में जो भी हमने फॉर्मूला करा था K one plus K two, वो याद रखना है आपको।
तो क्या आएगा, T equal to two pi M K P और T equal to two pi M K one plus K two. Okay, बस ये आपको फॉर्मूलाज याद रखने हैं। आपके नेक्स्ट वीडियो में इनके क्वेश्चन शेयर कर दूंगी, एक एक क्वेश्चन की कैसे कैसे क्वेश्चन इस टॉपिक से बनते हैं। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। Thank you.